मिट्टी का टीला बना मौत का कारण राजपूर थाना छेत्र के सरेंजा गाउं में एक दर्दनाख हादसा नमस्कार मैं भारदवाज मिश्रा और टाइम फैक्स न्यूज में आपका स्वागत है जिले के राजपूर थाना छेत्र के सरेंजा गाउं में मिट्टी के टीले में दब कर चार बच्चियों की दर्दनाख मौत हो गई जबकि एक बच्ची की हालत गंभीर बनी हुई है यह घटना सरेंजा राजकिय बुनियादी स्कूल के पास हुई जहां बच्चियां मिट्टी खोदने के दौरान हाथसे का सिकार हो गए हाथसा तब हुआ जब पांच बच्चियां मिट्टी के चूले और घर के लिपाई पुताई के लिए मिट्टी खोदने गई थे मिट्टी का पुराना टिला अचानक भरभरा कर गिर गया और सभी बच्चियां उसके नीचे दब गई आसपास मौझूद बच्चों के सोर मचाने पर ग्रामीर मौके पर पहुँचे और तुरंत मलबा हटा कर सभी को बाहर निकाला गया घायल बच्चियों को ततकाल अस्पताल लिजाया गया जहां डॉक्टरें ने चारों को मृत घोसित कर दिया इस घटना में मृत बच्चियों में सरेंजा गाओं के स्याम नरायन की दो पुत्रियां 11 वर्सिये नैंतारा कुमारी और 8 वर्सिये सालिनी कुमारी रमेश राम की 6 वर्षिये पुत्री सिवानी कुमारी तथा टिंकु राम की 11 वर्षिये पुत्री संजु कुमारी सामिल है धायल बच्ची करिस्मा को 10 वर्ष की और रामचंदर की पुत्री है का इलाज कराया जा रहा है नैंतारा और सालिनी सगी वेहने थी घटना की सूचना मिलते ही राजपुर थाना पुलिस मौके पर पहुँची और जांच शुरू कर दे प्रसासन ने भी मामले को गंभीरता को देखते हुए घटना की जांच को आदेश दिया प्रारमभीत जानकारी के अनुसार मिट्टी का टीला काफी पुराना और असुर अक्षित था जिससे यह हादसा हुआ तो आईए देखें पूरी खबर